Tasar silk ki kheti में किसान को सिल्कवर्म के अंडों से लेकर कुकून बनने तक पालना पड़ता है। कुकून बनने के बाद किसान कुकून को कंपनी को धागा बनाने के लिए बेच देते हैं, जिनसे उनको बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है। tasar silk के बीज को डी एफ एल के नाम से जाना जाता है। डी एफ एल मतलब डिजीज फ्री लेइंग, यानी रोग मुक्त अंडे, जो हमें मादा सिल्क मॉथ से मिलता है। एक डी एफ एल में सौ अंडे होते हैं, जिनमें लगभग पचास से साठ ही कुकून बन पाते हैं। एक हेक्टेयर के एरिया में अर्जुन आसान जैसे होस्ट प्लांट के बाग में तीन से चार हजार डी एफ एल के सिल्कवर्म के लार्वा को थर्ड इंस्टार तक पाला जा सकता है। उसके बाद उसे बड़े एरिया में शिफ्टिंग करके हम पाल सकते हैं। tasar silk ki kheti एक बहुत ही मुनाफा वाला खेती है, लेकिन इनमें रिस्क दिन प्रतिदिन बढ़ते ही जा रहा है। कीड़े की जिंदा रहने के ऊपर किसान की लाभ डिपेंड करता है। tasar silk के लार्वा कुछ शुरुआती इंस्टार में मरते हैं, कुछ माइग्रेशन के दौरान मरते हैं और कुछ रोग में मर जाते हैं। सिल्कवर्म में ज़्यादातर वायरस इन्फेक्शन हो जाता है, जो कि बेसिलो वायरस, रियो वायरस के नाम से जाना जाता है। एक बार ये वायरस फैलने से बहुत ही जल्दी पूरे प्लॉट में फैल जाता है। ये वायरस कीड़ों में फैलने पर लार्वा पत्ते खाना कम कर देता है, अपने प्राकृतिक आकार को खो देता है, साथ ही लंबाई से अलग हो जाता है और धीरे धीरे भूरे रंग का हो जाता है। अंदरूनी हिस्सा खराब हो जाने के बाद ये कीड़े सिर के बल नीचे तरफ लटक जाता है, अपने पैर को पेड़ में जुड़ा हुआ रखता है, मुंह से एक गंधयुक्त तरल चिपचिपा चीज निकालता है और आखिर में मर जाता है। एक बार ये रोग फैलने पर धीरे धीरे पूरे एरिया में कीड़ों में फैलना शुरू हो जाता है, जिसमें काफी कीड़े मारे जाते हैं। हालांकि इस बीमारी का लक्षण पहले स्तर में इतना दिखाई नहीं देता, जिससे किसान बहुत ही परेशान रहता है। इस बीमारी का लक्षण पहले स्तर में उतना दिखाई नहीं देता, जैसे जैसे बीमारी बढ़ता है धीरे धीरे इसका लक्षण सामने आता है। हालांकि रोग दिखने पर मरे हुए कीड़ों को अलग करके फेंकने से ये रोग काफी कंट्रोल में रहता है। ये काफी स्वच्छ तरीके से करना है ताकि बाकी कीड़ों में ये ना फैले। इसके अलावा सोडियम हाइपोक्लोराइड, जो कि क्लोरीन का सॉल्यूशन होता है, जो कि दस एम एल प्रति लीटर पानी में घोलकर या फिर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दो ग्राम प्रति लीटर पानी में मिलाकर या फिर फॉर्मेलिन को पाँच बार पानी के साथ मिलाकर रोग लगने से पहले छिड़काव किया जाता है, जिसमें किसान को कुछ हद तक राहत मिल जाता है। रोग, कीट और पर्यावरण जनित खतरों से बच के सिल्कवर्म के लार्वा लगभग चालीस से पैंतालीस दिन में अंडों से कुकून तक पहुंचते हैं। ये कुकून बनने में लगभग सात से आठ घंटे तक लग जाता है। एक कुकून में लगभग सात सौ मीटर तक लंबा फिलामेंट यानी धागा मिलता है, जिससे सिल्क बनता है, जो कि इन्हें सुखाने के बाद पानी में उबालकर मशीन से निकाला जाता है। सिल्कवर्म की खेती कीड़ों की वो खेती है जिसको थोड़े से मेंटेनेंस के साथ थोड़े से ध्यान रखने पर किसान को बहुत ही अच्छा मुनाफा देखने के लिए मिलता है। धीरे धीरे हमारे देश के किसान कृषि के साथ साथ कीट पालन भी कर रहे हैं, जिसे हम द्वितीय कृषि के नाम से भी जानते हैं। ये बहुत ही फायदा किसान को पहुंचा रहा है। इसमें मधुमक्खी पालन, लाख की खेती और tasar silk ki kheti जुड़ा हुआ है। मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में किसी नए जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।